चाय विक्रेता के घर में चोरी के कुछ घंटे बाद ही पुलिस ने आरोपी को धर दबोच कर उससे नकदी जब्त की। घटना की शिकायत के तुरंत बाद हरकत में आई पुलिस ने गुप्त जानकारी के आधार पर पिंटू को धर दबोचा। फिलहाल रिमांड में लेकर पुलिस उससे पूछताछ कर रही है।
चाय विक्रेता के घर में चोरी के कुछ घंटे बाद ही पुलिस ने आरोपी को धर दबोचा। उससे चोरी की नकदी भी जब्त की गई। पीसीआर की अवधि खत्म होने पर मंगलवार को अदालत ने आरोपी को जेल भी भेज दिया। आपको बता दें कि फिरियादी महल निवासी चाय विक्रेता चंद्रभान मौंदेकर बताए जा रही हैं।
पुलिस स्टेशन कोतवाली के परिसर में रहने वाले चंद्रभान रामाजी मोदेकर रहना इनका महल में है। इनकी चाय की दुकान है यहाँ पे फुल बाजार में। दिनांक सत्रह सात दो हज़ार बाईस को रात को बीस बजे के बीच, आठ बजे से लेके ग्यारह बजे के बीच में उनके घर में जब वो गए थे तब उनको मालूम हुआ कि किचन में से कोई तो कोई किचन में जो रखे थे स्टील के डब्बे में, वहाँ से कुछ पैसे गादी के नीचे से और कुछ पैसे गुल्लड़ में से ऐसे चौरासी हज़ार चोरी गए थे। ये गुना कोतवाली पुलिस स्टेशन में अपराध क्रमांक एक सौ इक्यावन ऑब्लिक दो हज़ार बाईस कलम तीन सौ अस्सी, चार सौ सत्तावन, चार सौ चौपन अंतर्गत दाखिल किया। दो या तीन घंटे के अंदर इसमें आरोपी नाम है पिंटू सुखराम हेमने, उम्र 19 साल, रहना हनुमान चौक, शिवाजी नगर, पुलिस स्टेशन कोतवाली। इसके पास से कुल मिला के पूरे चौरासी हजार जब्त किए। यह आरोपी उनके उनके ही दुकान में, चाय के दुकान में काम करता था, उसी ने ही उनके दुकान में चोरी की है।
गौरतलब रहे कि घटना की शिकायत के तुरंत बाद हरकत में आई पुलिस ने गुप्त जानकारी के आधार पर ही आरोपी पिंटू सुखराम हेमने शिवाजीनगर निवासी को धर दबोच लिया। आपको बता दें कि यह आरोपी मौका पाकर नकली चाबी की मदद से चंद्रभान के घर में प्रवेश कर रहा था और रसोई घर में स्टील के डिब्बे में रखे चौपन हजार, गुल्लक में रखे आठ हजार और गद्दे के नीचे रखे बाईस हजार रुपए, इस तरह कुल चौरासी हजार रुपए का माल चुरा कर फरार हो गया था। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।